आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। दोस्तों आज हम यहाँ बात करने वाले हैं cpct. Cpct के यहाँ पर admit card आ चुके हैं, इनके बारे में चर्चा करेंगे कि आपको कैसे इसे download करना है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर तीन डेट में यहाँ पर पेपर कराए जा रहे हैं और इसके बाद जो है दोस्तों यहाँ आप अब, अब आपको क्या करना है उसके बारे में भी कुछ टिप्स देंगे। उन चीज़ों को दोस्तों आप लागू ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपको जो है जब एग्ज़ाम सेंटर में समस्या होगी तो फिर आप जो है इन ट्रिक्स के माध्यम से आप उनका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पर बता दें, दोस्तों यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे cpct की साइट पर यहाँ पर आपको दिख ही रहा होगा ये एप्लीकेशन स्टार्ट हुई 8 सितंबर को और यहाँ पर एप्लीकेशन एंडिंग डेट थी 28 सितंबर और यहाँ पर exam date आपके 16, 17 और 22, क्योंकि बीच में ये छुट्टियाँ पड़ रही हैं इसलिए 22 को यहाँ पर कराया जा रहा है। इन तीन डेट में कराया जा रहा है। इसके अलावा आपके admit card यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं, इनके द्वारा कहा गया है। और ये आप ऊपर ही देख सकते हैं यहाँ पर admit card cpct 16, 17 और 22 October के लिए। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक the download पर यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके पास नई विंडो ओपन होगी। कुछ इस प्रकार की नई विंडो ओपन हो जाएगी कैंडिडेट लॉगिन के लिए। इसमें दोस्तों यहाँ पर आपको यूज़र आईडी डालना होगा, पासवर्ड डालना होगा और लॉगिन करना होगा। यूज़र आईडी पासवर्ड जो कि आपके एक बार बन जाते हैं वही चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप ध्यान जरूर दीजिएगा, जो आपका एप्लीकेशन नंबर है सिर्फ वही चेंज होता है। चलिए दोस्तों इसके बाद जो है आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके पास नई विंडो ओपन होगी। नई विंडो ओपन होगी, इसमें जो है दोस्तों आप यदि मोबाइल पर खोलते हैं तो दोस्तों इसको जो है आप डेस्कटॉप मोड पर ज़रूर कर लीजिएगा। इसमें दोस्तों यहाँ पर आपको registration form, application form, mock test, online cpct mock test और हेल्प डेस्क, ये चार पांच ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ आपकी पर्सनल डिटेल दिखाई देने वाली है और यहाँ आपको क्लिक करना है एप्लीकेशन फॉर्म पर। आप एप्लीकेशन फॉर्म पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर एक नई विंडो ओपन होकर आएगी जो कि कुछ इस प्रकार से दिखेगी। इसमें जो है दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर लिखा दिखेगा और यहाँ पर जो है आपकी डिटेल दिख-, दिखाई देगी, जिसमें जो है आपको यहाँ पर न्यू पर क्लिक करना है। आप न्यू पर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके पास नई विंडो ओपन होती है जो कि एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होता है और यहाँ पर्सनल डिटेल आपकी नीचे आपको दिखाई देगी। इसी के बाजू में है वाइट कलर में यहाँ पर admit card, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नई विंडो ओपन होगी जिसमें कि आपका यहाँ पर एड्रेस नज़र आ जाएगा जहाँ पर आपका एग्ज़ाम होने वाला है और यहाँ आपकी exam date भी नज़र आ जाएगी। और यहाँ आप क्लिक करते हैं तो आपका admit card download हो जाएगा। दोस्तों इस प्रकार से आप admit card download कर लीजिए। कुछ, अ, जटिल प्रोसेस है लेकिन आपको सरलता से हमने हमारे द्वारा बता दिया गया है। इसके अलावा अब दोस्तों आपको करना क्या है, admit card आ चुके हैं, आपके पास समय बहुत कम है तो दोस्तों आपको ये वीडियो हम आपको आई बटन पर भी दे देंगे। इस वीडियो के अंतर्गत दोस्तों आपको ऑडियो है, इसमें ऑडियो है जो कि आपको typing हॉल में जब जाते हैं दोस्तों तो जैसा आपको सुनाई देता है कि एक साथ बहुत सारे लोग एक साथ typing करना चालू कर देते हैं, जिससे आपकी उंगली ज-, उंगली जो है सही से नहीं चलती है एकदम से, क्योंकि आपको वो उस एटमॉस्फेयर में नहीं होते हैं। आप जैसे घर पर typing कर रहे हैं या कहीं भी कर रहे हैं तो आपको उस एटमॉस्फेयर में सेटल नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों इसका यूज़ आप ज़रूर कीजिएगा, इसको प्रैक्टिस लगाइए।
ईयरफोन लगाइए और इस वीडियो को चालू कर लीजिए। इसके बाद जो है दोस्तों आप इस, इसको लगाकर आप typing कीजिए तो इससे दोस्तों आपको फ़र्क दिखाई देगा, आपकी typing speed में कुछ कमी या घबराहट जो होगी वो मिट जाएगी। अगले दस दिन में भी आप करते हैं तो आसानी से ये जो है हल हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों आपको कुछ typing speed, अभी भी आपकी कुछ typing बाउंड्री पर आ रही है, यदि आपकी हिंदी में जो है बीस नहीं आ पा रही है या इंग्लिश में जो है आपकी तीस नहीं आ पा रही है, तो दोस्तों इस, इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ऐसे भी आई बटन पर दे देंगे, आई बटन जो है दोस्तों यहाँ पर होता है आई जो वीडियो के कोने में, यहाँ पर जो है दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जिसमें जो है आपकी कुछ टिप्स बताई गई हैं जिसमें आपको हो सकता है कुछ फ़ायदा मिले और इन कुछ दिनों में आपको जो है इस वीडियो से typing की स्पीड बढ़ाने के कुछ सही गुण टिप्स मिल पाए। इसको लागू करके देखिएगा अपने आप पर दोस्तों, यहाँ स्पीड आपकी ज़रूर बढ़ेगी। इसके अलावा दोस्तों आपको typing के कुछ टॉपिक होते हैं जैसे कि नेट स्पीड होती है, ग्रॉस स्पीड होती है, की स्ट्रोक होता है, इनके बारे में यदि आप नहीं जानते हैं तो आप जो है इनके बारे में भी जान सकते हैं। इस, इस वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है, आप जैसे घर पे जो कीबोर्ड यूज़ करते हैं वो उसकी बटनें जो है सॉफ्ट चलती हैं, लेकिन आप जैसे ही हॉल में जाते हैं, एग्ज़ाम हॉल में, तो वहाँ पर जो है आपको ऐसे कीबोर्ड देखने को नहीं मिलते हैं। यहाँ पर आपको जो है हार्ड की मिल देखने को मिलती है। तो दोस्तों इसके लिए आप क्या कीजिए, आपके किसी भी फ्रेंड्स के पास या किसी सेंटर पर आप बैठ जाते हैं तो सेंटर पर अलग-अलग कीबोर्ड पर बैठिए, अलग-अलग कंप्यूटर पर बैठिए। इसके अलावा यदि आप घर पे ही कर रहे हैं तो आप किसी फ्रेंड से जो है दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड चेंज कर लीजिए, दो तीन कीबोर्ड पर ट्राई कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम आपकी एग्ज़ाम हॉल में आएगी वो यहाँ पर नहीं मिलने वाली है। इसके अलावा आपको जो आपके जो है अड़तीस नंबर आपको बाउंड्री पर लाना है पास होने के लिए, सर्टिफिकेट को वैलिड करने के लिए, तो दोस्तों इसके लिए आप जो है ओल्ड क्वेश्चन का सहारा ज़रूर लें। पिछले बार के जो भी क्वेश्चन हुए हैं उन पूरे को देखें और उसके पहले के भी जितने भी हुए हैं उन पूरे क्वेश्चन को देखें। दोस्तों इसका फ़ायदा आपको बिल्कुल मिलेगा। बाकी दोस्तों आपको कोई भी समस्या है, कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कीजिए और आपकी स्पीड भी हमें कमेंट करके बताइएगा। धन्यवाद, जय हिंद।